गरिबों के आवाज अंसुनी करके पैसे लूट कर अयाशी में जीने वाला एक व्यक्ती बेटी के साथ अन्याय करने वाला एक पिता एक व्यभी चारी स्त्री रोगियों की परवाह न करते हुए समाज को लूट कर धन कमाने वाला एक डॉक्टर मनुष्य द्वारा बनाएं मूर्तियों की उपासना करने के लिए लोगों को विवर्ष करने वाला एक मनुष्य जिवन की पुस्तक में जिनके नाम नहीं लिखे गए नर्ग की आग के पात्र ठहरेंगे जहां उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुच्चती जीवन की पुस्तक भी खोली जाएगी जीवन में दुख में पड़े लोगों को आशा दे कर अनेकों को एशू के बारे में बताने वाला एक व्यक्ति अपने छोटी कमाई से भी सूसमा चार प्रचार के लिए सहायता दे कर परमेश्वर के वचन के अनुसार जीवन बिताने वाली एक स्त्री जरुवत मंदों के सहायता करके परमेश्वर का वचन बताकर जीवन व्यतीप करने वाला एक मनुष्य परमेश्वर का वचन सुनकर मन भिराकर मसिय को उधार करता और प्रभू के रूप में स्विकारने वाली एक स्त्री परमेश्वर के वचन के निमित खुद की जान तक लुटाने को तैयार एक व्यत्ती शरीर में रहते समय वचन का पालं करके जीवन बिताने वाले लोगों के शरीर को देजस्वी स्वर्गिय शरीर में रुपान तरिक करके अनंद कालिक रहने के स्थान पर ली जाया जाएगा जीवन की पुस्तक में नाम लिखे हुए हर एक को स्वर्गिय लोग में प्रवेश मिलेगा पुरानी बाते बीट जाएगे अना-वा खुरानी भी जाएगे अर्श हो वह को दो में प्रवेश inhalisa छो वह वह थो भी जाएखे लडना ओता हाए लडना छहा अब कोई भी दुख या वेदना या क्लेश या कुड़कुड़ाना नहीं होगा वहा न शत्रुता होगी ना जगड़े और ना ही द्लेश बस शान्ती समाधान और आनन्द ही होगा हर स्वरक से परमेश्वर के पास से पवित्र नगर नया यरुशलें उतराएगी उसकी शेहरपना की जुड़ाई यशब की होगी और नगर ऐसे चोखे सोने का जो स्वच कांच के समान हो हर एक फाटक मोतियों का होगा इसराइल के गूतरों के और प्रेरितों के नाम उसमें गढ़े होगे केवल जिनके नाम मेलने के जीवन गरंथ में अंकित हैं वही इसमें प्रवेश कर पाएंगे उस नगर में सूर्य और चान के उजाले का प्रयोजन नहीं होगा क्योंकि परमेश्वर के तेज से उसमें उजाला होगा उसके फाटक कभी बंद ना होगे और रात वहाँ ना होगी सिंगहासन से निकलती हुई जीवन के जल की एक नदी होगी वहाँ पर परमेश्वर द्वारा चुने गए सभी लोग वहाँ पर प्रतिफल पाएंगे और उसके बाद मृत्यू न रहेगी वहाँ पर जीवन का पेड़ है इशु ही मार्ग सत्य और जीवन है मौत की चपेट से मनुष्य को छुडा कर अनंत काल का जीवन देने के लिए इशु मसिह दुबारा आएंगे इस सत्य को आप मत भूलिए